Hello everyone, welcome to online study point. आज है 24 सितंबर और आज की इस वीडियो में हम 24 सितंबर से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले देखिए, मैं आप लोगों को जियोग्राफी की ये जो कोर्स लॉन्च हो गया है इसके बारे में आप लोगों को बता दूं। 249 इसका प्राइस रखा गया था, लेकिन Online Study Point के स्टार्टिंग के 5000 स्टूडेंट के लिए ये ऑफर रखा गया है कि उन्हें ये ऑफर में मिलेगा 149 रुपीज़ में। लिमिटेड टाइम के लिए ऑफर है, इसे आप परचेस कर सकते हैं। और अभी आप लोगों को एप्लीकेशन में ये वीडियो नहीं मिल रहा होगा तो परेशान ना होंगे, जल्द ही ये वीडियो आप लोगों को देखने को मिलेगा। आने वाले 2-3 दिनों में टॉपिक वाइज सभी आप लोगों को वीडियो इसमें अपलोड हुए मिल जाएंगे। डेली की पीडीएफ के लिए आप हमारे एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसमें डेली क्विज, फ्री पीडीएफ और पर डे का ऑडियो रिवीजन ये भी आप लोगों को मिल जाता है। कल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का हम क्विक रिवीजन कर लेते हैं। Food safety food safety standard authority of India के द्वारा खाद्य सुरक्षा सूचकांक के मामले में यदि देखें तो बड़े राज्यों की सूची में गुजरात ने टॉप किया है। कनाडा के फिर से प्राइम मिनिस्टर बने हैं जस्टिन ट्रूडो। आईसीसी वुमेन बल्लेबाजी रैंकिंग में मिताली राज टॉप पर रही हैं। और बांग्लादेश के द्वारा भारत को 2000 मीट्रिक टन हिल्सा मछली ये निर्यात करने का फैसला किया गया है। हमारे नए वायुसेना अध्यक्ष बनने जा रहे हैं V R Chaudhary. Building urban planning capacity in India report ये नीति आयोग ने प्रकाशित की है। सेवेंटी थर्ड एमी अवार्ड में द क्राउन ने जीता है बेस्ट ड्रामा सीरीज का award. World Alzheimer day twenty first of September को मनाया जाता है। ओईसीडी के द्वारा भारत का विकास दर 2022 के लिए ये 9.7% रहने का अनुमान लगाया गया है। भारत के 112 आकांक्षी जिलों में फ्री शिक्षा प्रोवाइड कराने के लिए नीति आयोग ने बायजूस के साथ समझौता किया है। थानु पद्मनाभन, जिनका भी हाल ही में निधन हुआ, इन्हें पद्मश्री से भी सम्मानित किया जा चुका था। और वर्ल्ड राइनो डे यानी कि गेंडा दिवस ये 22 सितंबर को मनाया जाता है। तो स्टार्ट करते हैं आज का हमारा पहला और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। हाल ही में भारत के किस समुद्र तट को ब्लू फ्लैग से सम्मानित किया गया है? तो ये भी हाल ही में सम्मानित किया गया है कोवलम तट, जो कि तमिलनाडु में है। दूसरा है ईडन, जो कि पुदुचेरी में है। इसका राइट आंसर हो जाएगा बोथ ए एंड बी। अब देखिए यहाँ जो टर्म लिखा हुआ है ब्लू फ्लैग, इसका क्या मतलब होता है? तो आप कह सकते हैं कि ऐसे समुद्र तट जो कि दुनिया के सबसे साफ समुद्र तट ये माने जाते हैं या दुनिया के सबसे साफ समुद्र तट ये कंसीडर किए जाते हैं, जहाँ स्वच्छता का पूरा ध्यान रखा जाता है। मतलब कि पूरी तरह से पर्यावरण के हिसाब से यदि देखा जाए तो ग्रीनरी का क्या माहौल है यहाँ। हालांकि यदि देखा जाए तो टोटल इसके 33 पैरामीटर होते हैं, ठीक है। 33 पैरामीटर में साफ स्वच्छता ये सभी इसके जो पैरामीटर होते हैं इन्हें मानते हुए इन्हें ये टैग दिया जाता है। भारत में भी तक यदि देखा जाए तो 8 समुद्र तट थे जिन्हें ये टैग मिला था, फिलहाल 2 को और मिल चुका है, ठीक है। ये ब्लू फ्लैग प्रमाणन ये है क्या? तो 33 पैरामीटर मैंने आप लोगों को बताए हैं, जिसमें कि पर्यावरण, शिक्षा, लोगों में अवेयरनेस, यहाँ पानी की क्या व्यवस्था है, इन सभी चीज़ों को मापते हुए ये रैंकिंग दी जाती है या इन तटों को इसमें शामिल किया जाता है। तो फिलहाल 2 तटों को शामिल कर लिया गया है, कोवलम और Eden. Both A and B इसका राइट आंसर हो जाएगा।
SSC जीडी की क्लास जो कि उदित सर के द्वारा आप लोगों के लिए ली जाती है डेली शाम को सात बजे, gk जीएस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें कवर कराए जाते हैं, तो इस क्लास से जुड़ना आप बिल्कुल ना भूलें। कल मैंने आप लोगों से दो इनामी सवाल पूछे थे। पहले का राइट आंसर कोलकाता था, दूसरे का राइट आंसर श्रीनगर था। आप लोगों के लिए आज का सवाल है, भारत के किस, भारत ने किस देश के साथ फ्री ट्रेड अग्रीमेंट पर समझौता किया है? ये हाल ही की बात है, हालांकि कई देशों के साथ कर रखे हैं, रिसेंट का आप बताएंगे। प्रधानमंत्री कुसुम योजना के तहत सोलर पंप लगाने वाला पहला राज्य कौन बना है? इन दोनों का ही आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आयोजित होने वाली सार्क देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक को रद्द कर दिया गया है, तो ये आयोजित कहाँ होने वाली थी? देखिए इसका जो आयोजन है ये होना था न्यूयॉर्क में। क्यों रद्द की गई है वो तो मैं बताऊंगी। सबसे पहले आप जान लीजिए सार्क के बारे में। सार्क यानी कि South Asian Association for Regional Cooperation, जिसका हेडक्वार्टर नेपाल के काठमांडू में स्थित है और टोटल मेंबर कंट्रीज़ की यदि हम बात करें तो ये है आठ। कौन कौन सी? वही साउथ ईस्ट की पूरी कंट्रीज़ आप कह सकते हैं, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका। तो इसमें से इसका जो एक मेंबर है पाकिस्तान, ये क्या चाहता था कि अभी अभी देखिए तालिबानियों का कब्जा आ रहा है कहाँ? अफगानिस्तान में। तो पाकिस्तान ये चाहता था कि तालिबानियों को भी इसमें शामिल किया जाए, मतलब कि तालिबान की जो नई सरकार बनी है आप जानते ही हैं, इसे भी सार्क कंट्रीज़ में शामिल किया जाए। लेकिन कोई भी कंट्री इसके लिए मानी नहीं, आप कह सकते हैं इसे मुंह की खानी पड़ गई है। और कहना यह है कि इसका जो प्रस्ताव था पाकिस्तान का, इसे निरस्त कर दिया गया है। निर-, निरस्त क्या किया गया है, ये जो बैठक ही थी जो कि इस पूरे मुद्दे पर होनी थी, यही निरस्त कर दी गई है, जो कि न्यूयॉर्क में आयोजित की जानी थी। तो यदि हम बात करें न्यूयॉर्क की, ये जो आप देख रहे हैं ये है पूरा यूएसए का मैप। ये जो कॉर्नर में आप देख रहे हैं ये है न्यूयॉर्क। न्यूयॉर्क से आप क्या रिलेट कर सकते हैं, तो देखिए एक फैक्ट है, अ, न्यूयॉर्क में स्थित है मैडम तुसाद संग्रहालय, आप लोगों ने नाम सुना भी होगा। तो इसी न्यूयॉर्क स्थित मैडम तुसाद संग्रहालय में किसकी अभी स्टेच्यू लगने वाली है? कमला हैरिस की, जो कि अमेरिका की उपराष्ट्रपति हैं। और न्यूयॉर्क में इनकी स्टेच्यू बनने वाली है, ये उपलब्धि हासिल करने वाली ये अमेरिका की पहली उपराष्ट्रपति बन गई हैं। अब यदि हम अदर ऑप्शन की बात करें तो देखिए अभी हाल ही में वॉशिंगटन में नरेंद्र मोदी जी जाने वाले हैं। 24 सितंबर को जो क्वाड मीटिंग होनी है इसमें प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ये इसमें हिस्सा लेने वाले हैं। वॉशिंगटन के बारे में हमने डिस्कस कर लिया, न्यूयॉर्क के बारे में हमने डिस्कस कर लिया, और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी 2019 में गए थे ह्यूस्टन, जहां ह्यूस्टन के एनआरजी स्टेडियम में इन्हीं के लिए हाउडी मोदी कार्यक्रम काफ़ी ज़्यादा चर्चे में था, ये यहीं आयोजित किया गया था। ठीक है, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो यदि आप लोगों को पसंद आता है तो देखिए लाइक करने में बिल्कुल कंजूसी ना किया करें, लाइक और शेयर तो किया ही करिए। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सना रामचंद्र गुलवानी किस देश की पहली हिंदू महिला सिविल सेवक बनी है? तो ये भी हाल ही में पाकिस्तान की, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, पाकिस्तान की पहली हिंदू महिला सिविल सेवक बन गई हैं।
ये है सना, जिनकी इमेज आप देख पा रहे हैं, जो कि भारत के लिए या आप कह सकते हैं हिंदुओं के लिए बहुत ही प्राउड की बात है, क्योंकि अभी तक पाकिस्तान के इतिहास में ऐसी कोई भी हिंदू महिला नहीं थी जो कि प्रशासनिक सेवा में जिसका चयन हुआ हो। तो जैसे कि भारत में क्या होता है, UPSC होता है, ठीक है, वैसे ही पाकिस्तान में होता है C S S, C S S यानी कि सेंट्रल सुपीरियर सर्विसेज। इसी की इन्होंने परीक्षा पास की है और इसी के साथ ये बन गई है पहली हिंदू महिला प्रशासनिक अधिकारी पाकिस्तान में। पाकिस्तान की यदि हम बात करें तो इसकी राजधानी आप देख पा रहे हैं ये है इस्लामाबाद। यहाँ की करेंसी ये रुपए है। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ये है कि क्रिकेटर इमरान खान और प्रेसिडेंट है आरिफ अलवी। हाल ही में इसने शाहीन थ्री और गजनवी मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स यानी कि एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में इसे बरकरार रखा गया है। पाकिस्तान का एक शहर है जैकोबाबाद, जहां दुनिया का सबसे ज़्यादा टेम्परेचर ये भी हाल ही के दिनों में दर्ज किया गया था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने आईपीएल के नए प्रसारण सॉरी आईपीएल के प्रसारण पर बैन लगाया है? तो हाल ही में जो अफगानिस्तान है, अफगानिस्तान के द्वारा आईपीएल का जो आप जानते ही हैं दुबई में चल रहा है, इसके प्रसारण पर रोक लगा दिया गया है। इस पर इसका कहना क्या है? तो कहने का मतलब है कि जो अफगानिस्तान में क्रिकेट प्रेमी है वो तो क्रिकेट देख पाएंगे नहीं, क्योंकि अभी जो तालिबान का शासन यहाँ आ चुका है, तो तालिबान ने इस देश में यानी कि अफगानिस्तान में मैचों के प्रसारण को ही इस्लाम विरोधी बताया है और इस्लाम विरोधी बताते हुए इन्हें बैन कर दिया है। मतलब आप इनका दिमाग देख सकते हैं, इतना घटिया दिमाग है कि क्रिकेट कैसे इस्लाम विरोधी हो सकता है, जिसकी जैसी सोच। अब खैर ये न्यूज़ निकल करके सामने आई तो मैं आप लोगों के सामने बता रही हूँ। अफगानिस्तान के बारे में यदि हम बात करें, राजधानी काबुल है, आप जानते ही हैं। यहाँ की करेंसी है अफगान अफगानी। इसके अलावा हाल ही में यदि आप लोगों को याद होगा तो आईएमएफ ने अभी जो अफगानिस्तान में फंडिंग दी जानी थी इस पर रोक लगाई है, जिसके बारे में हालांकि पहले भी मैंने आप लोगों को बता रखा था। अगला क्वेश्चन है, हिमालयन फिल्म फेस्टिवल 2021 का पहला संस्करण ये कहाँ आयोजित किया गया? तो ये भी हाल ही में लद्दाख में आयोजित किया गया। जैसा कि नाम से स्पष्ट हो रहा है, हिमालयन फिल्म फेस्टिवल मतलब कि ऐसे राज्य आप कह सकते हैं या ऐसे क्षेत्र जो कि हिमालय के समरूप आते हैं, यानी कि इसके इर्द गिर्द स्थित हों, जैसे कि पूर्वोत्तर भारत के राज्यों को आप रिलेट कर सकते हैं। तो पूर्वोत्तर क्षेत्र में सॉरी पूर्वोत्तर क्षेत्र में फिल्मों के महत्व के बारे में या पूर्वोत्तर क्षेत्र की जो भी फिल्में होती हैं इस फिल्म फेस्टिवल में शो की जाएंगी, लोगों को इसमें एंटरटेन किया जाएगा। और यहाँ भी आप कह सकते हैं कि लोगों की भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए, ताकि यहाँ के लोग भी फिल्म मेकिंग में या फिल्मों के निर्माण में आगे आए, नए टैलेंट निकल करके सामने आए, तो इसलिए ये फिल्म फेस्टिवल का आयोजन किया जा रहा है। हिमालयन फिल्म फेस्टिवल इसका नाम है। 24 से 28 सितंबर तक ये शुरू हो रहा है। कहाँ हो रहा है? लद्दाख में। लद्दाख के बारे में यदि हम बात करें, आप जानते ही हैं इसके जो उपराज्यपाल है राधा कृष्ण माथुर, जिन्होंने भी हाल ही में यहाँ से यून टैब योजना की शुरुआत की थी। इस यून टैब योजना के तहत यहाँ बच्चों को फ्री में टैबलेट वितरित किए गए थे। हाल ही में यदि आप रिलेट करेंगे तो दुनिया का पहला मूवेबल थिएटर, मूवेबल यानी कि चलायमान, चलता फिरता थिएटर, ये लद्दाख में ही लॉन्च किया गया है। साथ ही दुनिया में सबसे ऊंची मोटरेबल सड़क यानी कि व्हीकल चलने योग्य सड़क जो कि दुनिया की सबसे ऊंची चोटी, सबसे ऊंची सड़क है, 19,300 फीट पर यह स्थित है। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इसका निर्माण लद्दाख में ही किया गया। साथ ही भारत का पहला 100% वैक्सीनेशन वाला यूटी यदि पूछा जाए तो ये भी लद्दाख ही है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के चाय गांव में एक चाय पार्क स्थापित किया जा रहा है? तो ये भी हाल ही में स्थापित किया जा रहा है असम में। अब चाय गांव क्या कहने का मतलब है? तो चाय गांव आप जानते हैं असम में चाय की खेती ये तो होती ही है। तो कहने का मतलब है कि इस चाय गांव में इसकी जो कनेक्टिविटी है ये किससे कनेक्ट की जाएगी? यहाँ पूरी तरह से गोदाम की व्यवस्था दी जाएगी, कार्गो की व्यवस्था होगी। साथ ही यहाँ जो चाय का उत्पादन होता है ये पूरी तरह से अन्य शहरों में या अन्य एरिया में पहुंच सके, इसके लिए यहाँ क्या होगा कि रेल की कनेक्टिविटी प्रोवाइड कराई जाएगी। इसके अलावा अच्छी सड़कें यहाँ प्रोवाइड कराई जाएंगी ताकि चाय का उत्पादन तो हो सकेगा, कनेक्टिविटी बेहतर मिलेगी, तो यहाँ का जो सामान है ये अन्य शहरों में या अन्य क्षेत्रों में पूरी तरह से ये सप्लाई किया जा सकेगा। साथ ही यहाँ प्रोसेसिंग की भी फैसिलिटी ये मौजूद होगी और आप कह सकते हैं कि यहाँ अब नए लोगों को रोज़गार मिल सकेगा, क्योंकि यदि चाय का उत्पादन अच्छे से होगा, लोगों को रोज़गार मिलेगा तो इनकम भी इससे बढ़ेगी और आप कह सकते हैं कि असम का जो क्षेत्र है ये चाय वाला ये डेवलप हो सकेगा। असम इस समय काफ़ी ज़्यादा चर्चे में है क्योंकि डेवलपमेंट के मामले में यदि हम देखें तो भारत का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क मैंने बताया ही था, ये भी असम के जोगी गोपा में इसकी आधारशिला रखी गई थी। असम की राजधानी की यदि हम बात करें तो ये है दिसपुर, मुख्यमंत्री तो ये है हेमंत बिस्वा शर्मा। यदि आप current से रिलेट करेंगे तो हाल ही में असम का सातवां नेशनल पार्क ये कौन बना है? देहिंग पटकाई। और आप क्या रिलेट कर सकते हैं तो देखिए जो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है असम में स्थित है एक सींग वाले गेंडे के लिए, तो सैटेलाइट फ़ोन का इस्तेमाल करने वाला भारत का पहला नेशनल पार्क ये काजीरंगा ही है। अगला क्वेश्चन है, किस देश की जुड़वा बहनें हाल ही में दुनिया की सबसे उम्रदराज जीवित जुड़वा बहनें बनी हैं? मतलब कि ये दुनिया की सबसे उम्रदराज, सबसे बुजुर्ग आप कह सकते हैं ऐसी जुड़वा बहनें हैं जिनकी उम्र सबसे ज़्यादा है, तो ये है जापान की, जिनकी इमेज आप देख पा रहे हैं। ये दोनों ही बहनें हैं, जुड़वा बहनें। इनके बारे में यदि मैं बात करूँ तो 107 साल इनकी उम्र है और इनका जन्म 1913 में हुआ था, उस हिसाब से 107 साल की इनकी उम्र है, एग्जैक्ट है 107 साल 300 दिन। जबकि जो पहला रिकॉर्ड था ये था 107 साल और 175 दिनों का। जिन्होंने पहला रिकॉर्ड बनाया था उनका नाम था नारिता और जिनकानी। नाम याद नहीं रखना है, मैं आप लोगों को ये बता रही हूँ कि कभी भी ऐसा डिस्कशन आता है कि दुनिया के सबसे उम्रदराज व्यक्ति या सबसे ज़्यादा जीने वाले व्यक्ति, हमेशा ही जापान के नागरिकों का नाम ही रहता है। आप लोगों ने वैसा पढ़ा भी होगा कि सबसे ज़्यादा औसत उम्र ये जापान के नागरिकों की है, चौरासी से पचासी साल लगभग ये जीते हैं। तो अभी जो दुनिया की सबसे उम्रदराज जुड़वा बहनें बनी हैं ये बनी है जापान की उमेना सुमियाना और कोइमू कोदामा। इमेज मैंने दिखा ही दी है, जिन्हें अभी हाल ही में Guinness book of world record के द्वारा इनका नाम भी दर्ज कराया गया था। जापान की यदि हम बात करें तो चार प्रमुख द्वीप हैं इसके, होन्शू, क्यूशू, सिकोकू और हकाइडो। होन्शू द्वीप पर स्थित है इसकी राजधानी टोक्यो, जहां भी हाल ही में टोक्यो ओलंपिक संपन्न हुए हैं और टोक्यो पैरालंपिक भी संपन्न हुए हैं। टोक्यो ओलंपिक में भारत सात मेडल के साथ अड़तालीसवें स्थान पर रहा था। टोक्यो पैरालंपिक में भारत रहा था उन्नीस मेडल के साथ चौबीसवें स्थान पर। दुनिया का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर फुकागू जापान के द्वारा ही विकसित किया गया है। और देखिए अभी हाल ही में जापान के जो इंजीनियर रहे थे, इन्होंने दुनिया का सबसे तेज़ी से डेटा ट्रांसफ़र करके सबको चौंका दिया। मतलब कि जापान के इंजीनियर के द्वारा 319 टेराबाइट पर सेकेंड की स्पीड से डेटा ट्रांसफ़र किया गया और ऐसा करके इन्होंने ये उपलब्धि हासिल कर ली थी। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने इलेक्ट्रॉनिक पार्क स्थापित करने की घोषणा की है? तो ऐसी घोषणा भी हाल ही में उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा की गई है। हालांकि इस समय आप लोग देख रहे होंगे डेवलपमेंट डेवलपमेंट यानी कि विकास के क्षेत्र में उत्तर प्रदेश सरकार है जो ये हर क्षेत्र में काफ़ी ध्यान दे रही है। अभी हम इलेक्ट्रॉनिक पार्क की बात कर रहे हैं तो ये जो इलेक्ट्रॉनिक पार्क बनने जा रहा है इसमें क्या होगा कि मोबाइल फ़ोन हो गया, टीवी हो गया, ये इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें होती हैं इसका निर्माण करने के लिए ये पार्क स्थापित किया जा रहा है। एक तरह की यूनिट है आप कह सकते हैं। पर्पस ये रखा गया है कि इस पार्क में पचास हज़ार करोड़ रुपए का निवेश आए। निवेश आए कहने का मतलब है कि लोग यहाँ इन्वेस्ट करें इस पार्क में, साथ ही इन्वेस्ट करेंगे तो लोगों के लिए यहाँ रोजगार भी पैदा हो सकेगा, लोगों को रोजगार मिल सकेगा। तो ये है इलेक्ट्रॉनिक पार्क जो कि स्थापित करने जा रहा है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की यदि हम बात करें तो इसकी राजधानी लखनऊ, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल की यदि हम बात करें तो ये है आनंदीबेन पटेल। और उत्तर प्रदेश का जो नोएडा है, देखिए नोएडा में क्या है कि एशिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट बनने जा रहा है घरेलू पर्यटन के मामले में। घरेलू पर्यटन कहने का मतलब है कि भारत में सबसे ज़्यादा लोग कहाँ घूमने गए, तो घरेलू पर्यटन के मामले में उत्तर प्रदेश टॉप पर रहा था। जबकि विदेशी पर्यटन की हम बात करें कि विदेशों से लोग सबसे ज़्यादा भारत में किस राज्य में घूमने आए, तो उसमें तमिलनाडु टॉप पर था। तो दोनों में आप कंफ्यूज नहीं होंगे। उत्तर प्रदेश में जो पीलीभीत टाइगर रिजर्व है, इसे टाइगरों की संख्या को दो गुना करने के लिए टी इंटू टू अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। भारत की सबसे बड़ी और सबसे सुंदर फिल्म सिटी उत्तर प्रदेश ही बना रहा है। आप लोगों ने उज्ज्वला योजना के बारे में सुना होगा। इसका जो पहला चरण था इसकी शुरुआत उत्तर प्रदेश के कहाँ से की गई थी, बलिया से। और दूसरा जो टू पॉइंट ओ है इसकी भी शुरुआत उत्तर प्रदेश से की गई है, लेकिन अभी इसकी शुरुआत उत्तर प्रदेश के महोबा से की गई है। अगला है नॉर्वे शतरंज ओपन 2021 का खिताब किसने जीता है, तो ये जीत लिया है जी गुकेश ने। जी गुकेश ये भारत के ग्रैंड मास्टर भी रह चुके हैं। अच्छा, ग्रैंड मास्टर का जो खिताब है किसमें दिया जाता है, तो ये शतरंज में दिया जाता है। तो फिलहाल नॉर्वे शतरंज ओपन इसमें जीता है जी गुकेश ने ये खिताब, जो कि भारत से रिलेटेड है या भारत से बिलोंग करते हैं। नॉर्वे की राजधानी ओस्लो, करेंसी है नॉर्वेजियन क्रोन। अच्छा, नॉर्वे किस मामले में टॉप पर था, तो डेमोक्रेसी इंडेक्स यानी कि सुशासन सूचकांक जो कि हाल ही में रिलीज किया गया था, इसमें नॉर्वे टॉप पर था, जिसमें इंडिया की रैंकिंग 53 बताई गई थी। रैंकिंग आप देख सकते हैं जिन स्टूडेंट ने इसमें टॉप किया है, अमित श्रीवास्तव, बेबी फरहाद, संजीत झा, विशाल जोहारी, राहुल नायक।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में 2021 का चेंज मेकर अवार्ड किसे मिला है? तो ये जीत लिया है फैराज फैदा फैज़ा बीथर ने, जिनकी इमेज आप देख पा रहे हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं इस अवार्ड के बारे में। ये जो चेंज मेकर अवार्ड है ये Bill and Melinda Gates Foundation के द्वारा दिया जाता है और किसके लिए? तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को अचीव करने में जो भी नागरिक सहयोग करते हैं उन्हें ये दिया जाता है। यदि आप रिलेट कर पाएँ तो भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी और फ्रांस के जो राष्ट्रपति थे इमैनुअल मैक्रोन, इन्हें भी 2019-20 में ये चेंज मेकर अवार्ड से सम्मानित किया गया था। इन्हें क्यों दिया गया था? तो इन्हीं की पहल थी इंटरनेशनल सोलर अलायंस, जिसके बारे में मैं डिस्कस करते रहती हूँ, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन, इनके इस पहल के लिए इन्हें सम्मानित किया गया था। फिलहाल हम बात कर रहे हैं फेरोज़ फैज़ा बीथर की, जिन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। किस लिए सम्मानित किया गया है? तो इन्होंने अपने कार्य से सोसाइटी को जो दिया है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट को अचीव करने में जो भी अपनी सहभागिता निभाई है, इसके लिए इन्हें सम्मानित किया गया है। बाकी के दो ऑप्शन की यदि हम बात करें तो भानुमति घीवला का नाम भी अभी काफ़ी ज़्यादा चर्चे में था। क्यों चर्चे में था? तो इन्हें भी हाल ही में फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड से सम्मानित किया गया। जबकि जो सस्मिता लेंका है ये उड़ीसा की महिला वन अधिकारी हैं, इन्हें भी हाल ही में एशिया पर एशिया प्रवर्धन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इन्होंने जो पेंगोलिन होता है, पेंगोलिन की तस्करी को रोकने के लिए बहुत अच्छा कार्य किया था, जिसके लिए इन्हें सम्मानित किया गया था। अब हम कुछ रैंडम रिवीजन कर लेते हैं। सेल्यूकस निकेटर जो कि चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था, तो ये कौन था? सॉरी, सेल्यूकस का जो राजदूत था इसका नाम था मेगस्थनीज, जो कि चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। श्रीलंका का पुराना नाम ये सिलोन था। विटामिन्स की खोज ये की थी फंक ने। स्टेनलेस स्टील जो कि आयरन, क्रोमियम और निकल का मिक्सचर होती है। कांसा कॉपर तथा टिन से मिलकर बना है। और 1893 का ये जो शिकागो विश्व धर्म सम्मेलन था, आप जानते ही हैं, स्वामी विवेकानंद ने इसमें संबोधित किया था। जालियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 को हुई थी, पंजाब से रिलेटेड है। और पृथ्वी पर उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन ये होता है 21 जून का। कल जो मैंने आप लोगों से सवाल पूछा था इसका राइट आंसर अमेरिका था। आप लोगों के लिए आज का सवाल है, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ फ्री ट्रेड अग्रीमेंट पर हस्ताक्षर किए हैं? हालांकि इनामी सवाल में भी यही सवाल मैंने आप लोगों से पूछा है, तो इसका जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में बताएंगे। वीडियो यदि पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.